सो गाइस शादी की पहली रस्म शुरू हो चुकी है और बन रहे हैं बक्चा फूटा और उनको क्या बोलते हैं कहाँ गए
उन्हें बना रहा है।
ये हमारी बना रही हैं बड़ी दीदी। तो आप लोग बताइए कि कैसे बनते हैं।
दुर्गेश बाई।
सो गाइस शादी की पहली रस्म शुरू हो चुकी है तो आप देख सकते हैं ये अनोखी शादी में मेहंदी की रस्म हो रही है। हमारे यहाँ रात में ही मेहंदी की रस्म होती है तो ये देख सकते हैं मेहंदी लग चुकी है और दूसरे हाथों में लगाई जा रही है। तो ये देख सकते हैं हमने भी सोचा कि हम भी थोड़ा थोड़ा मेहंदी लगा लेते हैं, वैसे सब लोग मेहंदी लगाते हैं। तो ये देख सकते हैं हमने अपने पति के नाम की मेहंदी अपने हाथों में लगा ली है। तो बताइए मेरे हाथों की मेहंदी कैसी लग रही है आपको। ये देख सकते हैं मैं अपने पति का नाम अपने डाला है, ये देख सकते हैं। और ये हम तैयार होके सुबह निकल देते हैं शादी जहाँ होनी है। ये हमारे दूल्हे राजा हैं जो यहाँ वहाँ भाग रहे हैं और ये हम अपने बिट्टू को लेके कार में बैठ जाते हैं। ये देख सकते हैं हम बैठ गए हैं कार में और ये हमारे परिवार के कुछ सदस्य हैं, जैसे ये हमारी बड़ी बुआ हैं, ये दीदी हैं, बिट्टू है हमारे, ये है बुआ, ये हमारी भाभी हैं जिनके बच्चे की हो रही है शादी। तो ये देख सकते हैं आधे रास्ते में कुछ सामान भूल गया था तो सोचा कि यहाँ बाज़ार थी तो सोचा ले लिया जाए। तो यहाँ भी मैं फ़ोटो शोटो खींचने लगी हूँ, ये वीडियो बनाने लगी हूँ। तो ये देख सकते हैं और यहाँ हम पहुँच चुके हैं जहाँ होनी है अनोखी शादी की रस्में। तो ये देख सकते हैं काफ़ी लोग हमारे यहाँ के जुड़ चुके हैं, वो हैं हमारे बड़े पापा। और ये देख सकते हैं इस तरह ये लग रहा है कुछ यहाँ का लोग यहाँ विराजमान है प्रभु शंकर जी। और यहाँ कुछ प्रसिद्ध मंदिर भी है जो कुछ मेरे को कुछ जानकारी नहीं है। तो ये देख सकते हैं गड़ गया है हमारा खम्बा, मड़वे का खम्बा जिसमें चढ़ता है हल्दी तेल। तो ये देख सकते हैं भगवान विराजमान है और ये भाभी व्यवस्था में लगी हुई हैं। ये हमारे फूफा जी हैं और ये बिट्टी है। ये देख सकते हैं हम लोग कुछ इस तरह लगा लिए हैं और ये सब रस्में शुरू हो जाएंगी। तो यहाँ चौक सबसे पहले पूर देते हैं पोत के और यहाँ हमारी बड़ी दीदी रखेंगी कलश को स्थापित। तो ये कलश हल्दी के लिए स्थापित हो रहा है और ये देख सकते हैं यहाँ हमारे भतीजे बैठ चुके हैं और हम सर पे रखे हैं पल्लू। तो ये हल्दी की रस्म शुरू होने वाली है। तो ये देख सकते हैं सात की छः तेल चढ़ाया जाता है, सात छः तेल चढ़ेंगे। आप लोग बताइए कि आपके यहाँ कितना तेल चढ़ता है। तो ये देख सकते हैं काफ़ी लोग जुड़ चुके हैं और हल्दी की रस्म हो चुकी है शुरू। तो ये देख सकते हैं आप लोग कितने लोग जुड़ चुके हैं और यहाँ कुछ गाएंगे गाने। तो गाना गा रहे हैं, तो आप देखिए और सुनिए।
सो हल्दी के गाने होते रहेंगे तो आप गाने के साथ साथ ये देखिए प्रोग्राम, यहाँ काफ़ी लोग हमारे रिश्तेदार लोग जुड़े हुए हैं। ये बड़ी दीदी हम लोगों की, ये भाभी हैं और यहाँ विराजमान है सब्ज़ी। तो ये देख सकते हैं, ये हमारी बिट्टी बैठ रही है और बड़े गौर से सुन रही है गानों को। तो ये देख सकते हैं, बिट्टी चढ़ा रही है हल्दी अपने भाई को। तो ये खम्बे में टीकेगी और ये जीजा जी हमारे जो हैं कर रहे हैं व्यवस्था। ये बड़ी दीदी हमारी जो पल्लू भतीज की रखी हुई हैं और ये हम बना रहे हैं वीडियो। तो ये हो रही हैं रस्में, तो देख सकते हैं काफ़ी ही आनंद आ रहा था। ये सब दिन में ही करना पड़ा क्योंकि ये अनोखी शादी है तो कुछ रस्में हम लोग घर में कुछ भी नहीं किए थे, यहीं सब कुछ हो रहा है और बहुत ही आनंद आ रहा है। काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं, हंसमुख टाइप की शादी हो रही है। ये जीजा जी हमारे खम्बा हल हल रहा था तो उसको व्यवस्थित कर रहे थे, डोरा से बांध रहे तो ये देख सकते हैं काफ़ी लोग हैं और ये अंदर से आ गए हैं बाहर की ओर। तो ये हमारे दूल्हे राजा फिर से बैठ जाएंगे और फिर से तेल चढ़ना शुरू हो जाएगा। तो ऐसे करके सात की छः तेल, हाँ सात, लगभग सात तेल चढ़ाया जाता है। तो आप बताइए आपके यहाँ कितने तेल चढ़ते हैं। तो ये देख सकते हैं हम लोग, ये है हमारे दूल्हे की बहन और ये है दूल्हे की बुआ, मतलब हम। तो ये देख सकते हैं आप लोग, ये अब यहाँ चीकट हो रहा है। तेल चढ़ने के बाद हमारा चीकट शुरू हो जाता है। तो ये आ, भाभी की भाभी मतलब भतीज के मामी कर रही हैं चीकट। तो ये देख सकते हैं हम भी कर ले अपनी भाभी से चीकट, हम भी क्योंकि से नन ठहरे। तो ये भाभी लोग काफ़ी <laughs> ज़्यादा हल्दी सल्दी लगा रही थी, ये देख सकते हैं मेरे को बढ़ा रही थी। आज ही मैंने न्यू साड़ी पहनी थी, <laughs> काफ़ी मजाक कर रही थी, आप देख सकते हैं। वो तो पहले से भिड़ी हुई हैं। और ये देख सकते हैं मैं भी हल्दी सल्दी थूप लेती हूँ जल्दी जल्दी। तो ये मैं भी गाल में लगा देती हूँ। तो ये देख सकते हैं आप लोग कितना सुंदर ये है। सब कोई बैठे हुए हैं, देख रहे हैं रस्मों को किस तरह से हो रही हैं रस्में। ये दीदी हमारी तेल सेल डाल रही है, लगता है दिया बुझ चुका है हवा के कारण। और दोपहर का समय था तो हवा तो चलेगी ही। तो ये हमारी माता श्री हैं और माता श्री अपनी नंद से करेंगी चीकट। तो ये हमारी माता श्री की नंद है, मतलब हमारी बुआ हैं। तो ये देख सकते हैं और हम किस तरह से हल्दी में भिड़ चुके हैं, गाल साल पीले हो चुके हैं, ये देख सकते हैं। और वो लोग सब कर रहे हैं चीकट। ये भगवान जी का कितना सुंदर लुक लग रहा है। और ये देख सकते हैं हल्दी चढ़ने के बाद माएँ बनना शुरू हो चुकी हैं। तो इसमें सिर्फ परिवार के लोग ही माएँ में जुड़ते हैं और माएँ बनाते हैं। तो यहाँ अनोखी शादी है तो ज़्यादा आटा नहीं मड़ा है, नहीं काफ़ी आटा मारते हैं। यहाँ नाचू आचू हो रही है तो ये देख सकते हैं।
ये हमारी दीदी हैं, वो हमारे हस्बैंड हैं जो बिट्टू को लिए हुए हैं और ये हमारे भतीज जो हैं नहाचू की रस्म नहा धो के करवा रहे हैं। तो ये देख सकते हैं, ये हमारी बुआ हैं जो ये पापड़, पैसा, दुनिया भर की चीज़ें रख रही हैं। और ये देख सकते हैं नहाचू होने के बाद ये बैठे हमारे भतीज तो थोड़ा सेल्फी एल्फी ले रहे हैं, क्योंकि इसे यही तो एक यादों की गठरी होती है जो हमने रिकॉर्ड कर ली है। समय आने पर वो भी कभी देखेंगे कि हमारी बुआ ने इस तरह से हमारा वीडियो बनाया था और ये हमारी शादी की कुछ रस्में हैं और शादी का पूरा नज़ारा, क्योंकि इसे जो एक बार चला जाता है समय, वो दोबारा लौट के नहीं आता है। और यहाँ कैमरा वैमरा वगैरह भी नहीं था तो हमने अपने मोबाइल से ही सब कुछ रिकॉर्ड कर लिया है। तो ये देख सकते हैं दूल्हे राजा हमारे हो गए हैं तैयार। तो ये देख सकते हैं दूल्हे राजा बड़बड़ा रहे हैं। तो ये देख सकते हैं हमारी आ गई है बहू। तो ये देख सकते हैं कितनी सुंदर लग रही है, कितनी प्यारी लग रही है, कितना सुंदर लुक लग रहा है। और ये उनके परिवार के लोग हैं जो उनके लहंगे को संभाले हुए हैं। तो ये देख सकते हैं कितना सुंदर है और सजाई भी बहुत अच्छी है। अब यहाँ पड़ेगा सबसे पहले जयमाला। तो सभी के पह, सबकी यहाँ सबसे पहले जयमाला की रस्म ही होती है। तो यहाँ हमारे यहाँ भी होगी जयमाले की रस्म या बरमाला। तो ये देख सकते हैं ये हमारे भतीज हैं, फटाफट डाल लेंगे बरमाला। तो ये देख सकते हैं पहले लड़की डालती है, तो ये हमारी बहू डाल दी है भतीज को बरमाला और ये हमारे भतीज भी डाल देंगे बहू को बरमाला। तो ये देख सकते हैं सब लोग तालियों से स्वागत कर रहे हैं। अब यहाँ बोलते हैं कि वो कैमरा फ़ोटो वोटो कई लोग लिए थे, तो ये पोज देने के लिए बोल रहे हैं वरमाला पकड़ के फ़ोटो वोटो खिंचवा लो। तो ये देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है। दोपहर का समय था इसलिए फ़ोटो ज़्यादा क्लीन नहीं आई हैं। और इसके बाद अगली रस्में होंगी शुरू। तो ये देख सकते हैं हमने सोचा हम भी जल्दी जल्दी अपना पोज दे लेते हैं। <laughs> तो देख सकते हैं ये बगैर हमारा टंगा हुआ है। ये हमारे बड़े पापा बैठे हुए हैं, बाबा साहेब बने हुए हैं, ये देख सकते हैं। अब यहाँ ओली डलेगी, ओली की रस्म होगी। तो ये देख सकते हैं कुछ मंत्रों का जाप होगा, उनसे बैठते बन नहीं रहा है। लहंगा काफ़ी हैवी है। तो ये देख सकते हैं कुछ परिवार के सदस्य उनकी कर रहे हैं मदद। तो ये देख सकते हैं यहाँ बैठ जाएंगी और मंत्रों द्वारा कुछ विधियाँ होंगी जो करेगी बहू। और हर कोई करता है अपनी शादी में कुछ विधियाँ। तो ये देख सकते हैं यहाँ नाई नाऊ जो भी है नाइन बैठी हुई हैं। और ये हैं हमारे पंडित जी और ये जीजा जी, ये सब कोई खड़े हुए, ये हस्बैंड भी हैं, बड़े भैया हैं, काफ़ी लोग हैं, सब कोई हैं और शादी का ले रहे हैं आनंद। और ये रही हमारी बिटिया रानी। तो ये देख सकते हैं, ये ये दूल्हे की बहन काजल। तो ये देख सकते हैं कितना सुंदर नज़ारा लग रहा है और यहाँ रस्में जल्दी जल्दी हो रही हैं क्योंकि इसी दिन में ही सब कुछ कर लेना है और दिन है, दिन में ही विदा करवा के हम अपने घर के लिए रवाना होना है। इसलिए जल्दी जल्दी सब कुछ हो रहा है क्योंकि से ये है, Love Marriage हो रही है। तो कुछ व्यवस्थाएँ नहीं हो पाई तो ये इस तरह से मंदिर से करना पड़ रहा है। तो ये देख सकते हैं यहाँ रस्में हो रही हैं। वैसे किस्मत वालों को ही मिलता है, भगवान के द्वार से शादी होती है तो उनकी शादी बहुत ही अच्छी मानी जाती है। आजकल के लोग सब घर से ही करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ हमारे यहाँ भी वैसे सभी के घर से ये देख सकते हैं, हमारा दूल्हे राजा के छोटे भाई हैं। तो ये देख सकते हैं कुछ रस्में शुरू हो चुकी हैं यहाँ। ओली सोली डलेगी बहू की तो ये सब बतकहाव कर रहे हैं। यहाँ हमारे दूल्हे राजा जी बैठे हुए हैं और बैठे बैठे हो रहे हैं बोर तो देख रहे हैं, सोच रहे हैं कि हमारा नंबर कब आएगा। <laughs> तो ये देख सकते हैं सब कोई की बतकहा हो रहे हैं। तो ये हमारी माता श्री हैं। माता श्री की भी तबीयत ठीक नहीं रहती है। भगवान से दुआ करिए कि वो भी जल्दी से ठीक हो जाएं। ये देख सकते हैं हमारे पापा हैं, बड़े पापा और दुल्हन के दादाजी ने ओली डाल दी है और ये देख सकते हैं ओली की निछावर करते हुए ये किसको किसको नैन देंगे, ये नाई नाउन को जो भी बोलते हैं आप लोगों के यहाँ, उनको नैंग दे दिए हैं। ये और भी नैंग दिया जा रहा है, तो अब जिसको भी ये नैंग देंगे आप देख सकते हैं। हमारे पापा जी हैं और पापा जी हैं वो पंडित, पंडितों के साथ रहते हैं, वो भी बाबा जी बन चुके हैं। ये अब हमारे दूल्हे राजा के फूफा जी, दो दो फूफा जी बैठे हुए हैं। ये देख सकते हैं ब्लैक टी शर्ट में और एक वाइट टी शर्ट में ये दो फूफा जी हैं। और ये बड़ी दीदी हमारे जीजा हैं और वाइट शर्ट वाले हमारे हस्बैंड हैं। ये देख सकते हैं यहाँ चढ़ाव चढ़ेगा, होली के बाद चढ़ेगा बिटिया का चढ़ाव या बोला जाए बहू का चढ़ाव। तो ये देख सकते हैं चढ़ाव भी चढ़ चुका है। अब दूल्हे राजा की रस्में भी हो चुकी हैं, ये देख सकते हैं। यहाँ कुछ पानी आने की कुछ रस्में हो रही हैं और ये हमारे जीजा जी हैं तो बढ़िया देख रहे हैं, आनंद ले रहे हैं, सब कोई देख रहा है और मैं हूँ तो वीडियो बना रही हूँ, वीडियो को कर रही हूँ सूट यादगार के लिए, मेमोरी के लिए। ये देख सकते हैं कितनी अच्छी रस्म है। और ये रहे हम, हम भी तो पागल बने हुए हैं। ये देख सकते हैं रस्मों में सब हो रहा है जल्दी जल्दी, लेकिन सब कोई एंजॉय कर रहा है। ये है कि ना कोई बैंड बाजा है, ना कोई बाजा है, ना कोई डीजे है, लेकिन ठीक है, ये हमारी बिट्टू है। तो देख सकते हैं कितनी सुंदर लग रही है। और ये शादी हो जाने के बाद हमारी बहू आ गई है पेरियों में और पेरी में यहाँ भी पेरी के साथ कुछ रस्में होंगी। तो ये कन्यादान की रस्म शुरू हो चुकी है। ये बहू के पिताश्री हैं, मतलब हमारे समधी। तो ये देख सकते हैं ये रस्में हो रही हैं कन्यादान की। तो कन्यादान की कुछ पिताजी के साथ रस्में होंगी और इसके बाद इनकी माताश्री भी आएंगे, मतलब बहू की माता, मतलब हमारी समधिन जी। तो ये देख सकते हैं ये रस्में शुरू हो चुकी हैं और ये बैठ गई हैं समधिन जी। और पंडित जी भी जल्दी जल्दी कन्यादान के कुछ सूत्र, कुछ मंत्र बोल रहे हैं और देंगे अपनी बिटिया का कन्यादान समधिन जी। तो ये देख सकते हैं पाँव पख पखारने लगे हैं, ये देख सकते हैं समधिन जी, समधी जी ये पाँव अपनी बेटी और अपने दामाद के पाँव पखार रहे हैं। और हमारे पंडित जी का फ़ोन आ जाता है तो बेचारे फ़ोन देखने लगते हैं। ये देखिए हाथ धोवा दिए और ये कर दिए पाँव पखार की रस्म। तो सबसे पहले तो कन्यादान हर किसी के नसीब में माता पिता से कन्यादान नहीं मिलता है, कोई ना कोई कोई करता है तो कोई कोई करता है, और हर किसी के माता पिता भी तो नहीं होते। तो ये देख सकते हैं काफ़ी सुंदर नज़ारा है, बहुत ही अच्छी शादी है। ये देख सकते हैं ये अब क्या ढड़का रहे हैं मेरे को तो पता ही नहीं है। काफ़ी रस्में ऐसी हैं जो हम नहीं जानते का। तो ये देख सकते हैं ये दूल्हे राजा कर रहे हैं। फिर इसके बाद हमारी बहू करेंगे यही रस्म, गड़ुआ ढड़काई, अब जो भी होता है मेरे को नहीं मालूम। तो ये अब देख सकते हैं ये दौना ढड़काएंगे। ये दौना ढड़काने वाली उसके अंदर चावल है, तो ये सात बार की छः बार गिराती जाएंगी। और इसके बाद ये फेरे लिब रहे हैं और फेरे के बाद फेरे सात फेरों के बाद मांग भराई होगी, कुछ वचन बोले जाएंगे। ये देख सकते हैं बहू बैठ गई हैं। अब ये इनकी बुआ जी हैं जो मांग भर रही हैं। हमारे यहाँ पहले बुआ ही मांग भरती हैं और उसके बाद ही दूल्हे राजा भरते हैं। तो ये देख सकते हैं ये बहू की बुआ होंगी या हैं, क्योंकि से नई नई रिश्तेदारी है तो अभी कोई जान पहचान नहीं है, तो ये मांग भर रही है। और इसके बाद हमारे भतीजे भी अपनी बहू के मांग भरेंगे। बहुत ही सुंदर नज़ारा है देखने का, हर किसी की किस्मत में नहीं होता। तो ये देख सकते हैं ये हमारी दीदी और बिट्टू बैठी हुई है, ये इनकी बच्ची है, काजल नाम है। ये हमारी बड़ी दीदी दुर्गेश दीदी हैं। तो ये देख सकते हैं आप लोग यहाँ रस्में हो रही हैं कुछ।
ये देख सकते हैं, यहाँ भी पाँव पूजा जा रहा है। बहुत ही सुंदर नज़ारा है, ये देख सकते हैं, टीका टीकी कर रहे हैं। और हमारी दीदी जो है <laughs> रस्म में बैठ के करवा रही हैं और सब कोई आनंद ले रहा है, क्योंकि इससे ज़्यादा भीड़ भी नहीं थी, बस अपने अपने लोग थे। ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस तीस लोग होंगे जो शादी में शामिल है और ज़्यादा से ज़्यादा चालीस लोग, इसके अलावा और कुछ नहीं, घर के और बाराती ये सब मिला के चालीस लोग के समथिंग होंगे। हम तो भाई हैं दूल्हे राजा की तरफ़ से, हम बाराती लोग हुए, लेकिन बारातें वहाँ से भी आई है और यहाँ से भी गई है। तो ये देखिए, ये चावल लोका जा रहा है, ये एक भी एक तरह की रस्म ही है। तो सात सात बार ये लोकते हैं चावल को और फिर हम लोग आ जाते हैं घर में। तो यहाँ देखिए, यह मुँहजोनी वगैरह हो रही है, तो हम भी फटफट मुँहजोनी कर लेते हैं। तो ये देखिए, हम पागल बने हुए हैं और ये है हमारी माता श्री और ये देख सकते हैं कर रही हैं मुँहजोनी। और इसके बाद ये ओली उलिया डल रही है, बहू डालती है अपने परिवार में सभी की उलिया, जैसे कि बुआ हो गई, सास हो गई, दादी सास हो गई, इनकी ओली डलेगी, चाची सास हो गई, मतलब अपनी सासों की ओली डालेंगी बहू। तो ये लास्ट रस्म है और टाइम काफ़ी हो चुका है, आपका काफ़ी समय मैं ले चुकी हूँ। तो ये देखिए, ये हमारी लास्ट रस्म है। अब कथा वगैरह होगी कल। बहू भी काफ़ी थक चुकी है, ये सब उलिया, सभी की उलिया धीरे धीरे डाल रही है। मेरी भी उलिया डली थी, मेरी बहू डाली थी और फिर हल्दी वाला हाथ लगाते हैं। तो ये एक तरह की रस्म होती है और काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। और ओली में साड़ी, नारियल, बतासा तासा और भी जो कुछ रहा हो। तो ये देख सकते हैं मेरी मम्मी हैं, मतलब बहू की दादी सास हैं और ये रस्में हो रही हैं। काफ़ी नए नए लोग हैं, आप सोच सकते हैं कि कई लोग तो बोलते हैं कि आप ही बहू हो और इतनी जल्दी बहू ले आए। तो ये हमारे बड़े पापा के बड़े बेटे की लड़के की बहू है, एक तरह से हमारी भी बहू लगी। तो ये देख सकते हैं ओली डल चुकी है और Love Marriage थी तो बहुत ही अच्छा लगा। वैसे आजकल बच्चे Love Marriage में ही खुश रहते हैं, एक तरह से मेरी भी Love Marriage है। तो मेरी Love Marriage घर से ही हुई थी शादी, अरेंज मैरिज की तरह, लेकिन यहाँ Love Marriage.
सो गाइस, आप लोग बताइए कि ये अनोखी शादी कैसी रही और अपना अनुभव शेयर कीजिए। ये अनोखी शादी है, यहाँ कोई बैंड बाजा नहीं था, कोई बाजा नहीं था, कोई रोड लाइट नहीं थी, लेकिन फिर भी इसे हुई अनोखी शादी। तो thank you for watching और ऐसी ही नए नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए bye, thank you for watching.